जी हाँ, बिल्कुल आपने सुना, फर्स्ट अटेम्प्ट में ही आपका डेमो क्लियर होगा। बिल्कुल, ये मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, मैंने ही फर्स्ट अटेम्प्ट में ही Unacademy पे डेमो आपका डेमो क्लियर किया था। ठीक है, तो आपको बस क्या करना है, जो मैं एक फोर ट्रिक्स मैं बताऊंगा, फोर ट्रिक्स बताऊंगा, वो आपको फॉलो करना है। अगर वो फॉलो करते हो तो आपका पक्का आपका ये जो डेमो है वो क्लियर हो जाएगा। और अगर बार बार आपका डेमो रिजेक्ट हो रहा है तो कोई बात नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, इस बार आपका डेमो पक्का है, क्लियर हो जाएगा। बस आपको क्या करना है, वीडियो लास्ट तक देखना है ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके, आपको पूरा नॉलेज मिल सके मिल सके कि कैसे डेमो तैयार करना है कि पहले अटेम्प्ट में ही आपका डेमो क्लियर हो जाए। मैंने मेरा ये खुद का एक्सपीरियंस है कि मैंने ही फर्स्ट अटेम्प्ट में ही अपना डेमो क्लियर कर लिया था। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, हमने कल प्रीवियस वीडियो में यहाँ तक कर लिया था कि डेमो तक प्रोफाइल बायो सब फिल कर लिया था। आज हम इसमें डेमो आपका डेमो भी मैंने कराया था, लेकिन अलग से डेमो कराया था क्योंकि बार बार ये आ रही है कि रिजेक्ट हो रहा है, लोगों का डेमो रिजेक्ट हो रहा है, तो आपको मोबाइल स्क्रीन पर दिख रहा होगा। ठीक है, तो इसको हम डेमो पर क्लिक करते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए डेमो पर क्लिक करने के बाद आपका ये कुछ इस तरह का इंटरफेस आ रहा है। ठीक है, यहाँ से आपको स्लाइड स्लाइड आपको जो भी आपका पेपर होगा, जो टॉपिक चूज किया है ए फोर साइज पेपर पर आपको राइट करना है। ये भी मैंने कल प्रीवियस वीडियो में बताया है, वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए फर्स्ट जो आपका ट्रिक है वो क्या है, टॉपिक। फर्स्ट ट्रिक ये है कि आपको टॉपिक सेलेक्ट करना। टॉपिक इसलिए सेट करना है क्योंकि आपको आपको पढ़ाना क्या है पहले आप डिसाइड करिए। आप क्या चीज़ें आपको बहुत अच्छे से आती हैं, क्या आपको पढ़ा सकते हो किसी को, आपको क्या पढ़ाओ, जैसे लाइक अगर आपको मैथ्स आता है, साइंस आता है, एसएसटी आता है, ज्योग्राफी आता है, हिंदी आता है, क्या आपको आता है, जिस टॉपिक को आपको बहुत अच्छे से आता है वो टॉपिक आप चूज करिए। लाइक आपको अगर मैथ आता है, सपोज आपको मैथ बहुत अच्छा है तो आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन आप चूज करते हो, तो कैसे इसको एक्सप्लेन करना है, कैसे आपको ए फोर साइज पेपर पर कैसे लिखना है, आपको आ, क्या करना है, कैसे एक्सप्लेन करना है, कैसे समझाएं कि जो अगला है, जो जिसको आप इसको पढ़ा रहे हो, टीच कर रहे हो, वो समझ जाए। तो सबसे पहले आपको अगर क्वाड्रेटिक इक्वेशन द्विघात समीकरण आप बता रहे हो तो उसके डेफिनेशन बताओ, ठीक है, उसके एग्जाम्पल्स कराओ। ठीक है, सपोज आप हिंदी पढ़ा रहे हो, हाँ, अलंकार पढ़ा रहे हो, तो अलंकार के डेफिनेशन बताइए, अलंकार कितने प्रकार के होते हैं, हाँ, उसके एग्जाम्पल्स बताइए, उदाहरण बताइए। ठीक है, तो इस तरह से आप चूज कर सकते हैं। साइंस में अगर साइंस में जाते हैं आप, तो साइंस में अगर आप कोई टॉपिक चूज करते हो, सपोज आप मोल कॉन्सेप्ट ही चूज कर लेते हैं, तो मोल कॉन्सेप्ट के डेफिनेशन बताइए, मोल कॉन्सेप्ट के फार्मूले बताइए, मोल कॉन्सेप्ट के एग्जाम्पल कराइए। आप एक या दो स्लाइड्स ऐड करके ये तीन मिनट का ही डेमो आपको देना है। और ये भी ध्यान रहे, जो भी जितना भी जो भी टॉपिक आप चूज करो, ऐसा करना ये नहीं कि पूरा उसका विवरण आपको बताना है, नहीं, आपको बस यही करना है कि तीन मिनट के अंदर ही आपको पढ़ाना है। किसी को आप पढ़ा रहे हो तीन मिनट, डेमो बस तीन मिनट का ही देना है, उसी तीन मिनट के अंदर आपको सिलेक्शन होना है, ठीक है। तो टॉपिक आप चूज करिए, ठीक है। पहला फर्स्ट पॉइंट आपका हो गया। सेकंड पॉइंट ये है कि आपको राइट कैसे करना है। जैसे कहने का मतलब ये है कि ए फोर साइज पेपर आपको लेने हैं। ए फोर साइज पेपर लेने के बाद आपको क्या करना है, कैम स्कैनर आपको एक एप्लीकेशन आता है, उससे आपको स्कैन करना है, ताकि आपका जो आप उसको स्लाइड बना रहे हो वो एकदम क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो कैसे करते हैं, सेकंड पॉइंट आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। ए फोर साइज पेपर लेना है और ए फोर साइज पेपर लेने के बाद आपको क्या करना है, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा ए फोर साइज का ये पेपर देखिए, ये टॉपिक मैंने चूज़ किया था डिटर्मिनेंट। आपको क्या करना है, आप एक स्लाइड दो स्लाइड जो इतना भी सकते हैं, ए फोर साइज पेपर होना चाहिए। और देखिए ये इसके एक साइड वन साइड ही आपको क्या करना है, वन साइड ही आपको राइट करना है, ये नहीं कि दोनों साइड आप राइट कर लो। ए फोर साइड पेपर लेना है। उसके बाद क्या करना है आपको, ए फोर साइज पिक ले लीजिए, फोटो आप इसका ले लें। फोटो लेने के बाद क्या करना है, फोटो चलिए हम फोटो इसका लेते हैं। तो फोटो लेने के बाद आपने फोटो ले लिया। अब आपको क्या करना है, प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ से आपको क्या सर्च करना है, कैम स्कैनर सर्च करना है। क्या सर्च करना है, cam scanner. Cam scanner search करोगे तो कुछ इसका आपका एक लोगो दिखेगा सी एस का आकार का। तो ये कैम स्कैनर एक एप्लीकेशन है, इसको मैंने यहाँ पर इंस्टॉल कर लिया है। आप इसको ओपन इंस्टॉल करना, ओपन करना। तो चलिए हम इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद इसको क्या करना है, आइए देखते हैं आगे। इसमें ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का आपका इंटरफेस आएगा। तो आपको क्या करना है, ये जो आपको नीचे जो कैमरे के साइड में आपको दिख रहा है, यहाँ पर इसको क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप कैमरे के जस्ट लेफ्ट साइड में आपको गैलरी दिख रही है, गैलरी पे क्लिक करें और अभी आपने जो फोटो क्लिक किया था उसको सेलेक्ट कर लें। जो भी आपको स्लाइड में ऐड करना है, जो भी स्लाइड में आपको ऐड करना है उसको आप सेलेक्ट कर लें, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद कुछ इस तरह का प्रोसेसिंग करेगा। उसके बाद क्या करना है आपको, उसके बाद इसको थोड़ा सा आपको इसको क्लीन करना है। क्लीन कैसे करेंगे, चलिए देखते हैं यहाँ पर कैसे क्लीन करते हैं इसको। क्लीन करने के बाद यहाँ पर देखिए, इसके आप फ़ोन को आप लैंडस्केप में कर लें। उसके बाद क्रॉप्ट में क्रॉप्ट में जाइए। क्रॉप्ट में जाने के बाद इसको आप थोड़ा सही अच्छे से क्रॉप्ट कर लें, ताकि फ़ोटो के अलावा जो भी आपने फ़ोटो लिया है उसके अलावा कोई और चीज़ें इसके अंदर ना आई हो, नहीं तो आपका डेमो रिजेक्ट हो जाएगा। इस तरह से कुछ तरह से आप इसको सेट कर सकते हैं, क्रॉप्ट कर सकते हैं, बाकी इमेज भी कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, क्रॉप्ट करने के बाद आपको यहाँ पर magic colour set colour, magic colour आपको सेलेक्ट करना है। जो मैजिक कलर जो ही आप सेलेक्ट करोगे ऑटोमेटिकली ये आपका ये फोटो क्लीन हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर सेकेंड स्लाइड पर चलते हैं, यहाँ पर क्लिक सेव कर लें। यहाँ पर सेव करने के बाद सेकंड पर चलेंगे, सेम वही कंडीशन, क्रॉप्ट करिए। यहाँ पर जितने भी स्लाइड आप यूज करते हैं तो यहाँ से हमने इसको क्रॉप्ट कर लिया। क्रॉप्ट करने के बाद फिर वही मैजिक कलर सेलेक्ट करिए। मैजिक कलर सेलेक्ट करेंगे, ऑटोमेटिकली ये फोटो क्या होगा आपका क्लीन हो जाएगा, ठीक है। मैजिक कलर आपको सेलेक्ट करने के बाद, ठीक है, फिर सेव करते हैं। फिर आप जितने स्लाइड आप ऐड करना चाहते हैं उतने आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। उसके बाद आपका करना है, आपका ये जो सेकंड, सेकंड आपका जो ये जो ट्रिक था ये हो गया। अब इसको क्या करना है, अब आगे नेक्स्ट जो थर्ड ट्रिक आपका है क्या है, वो है आपका बैकग्राउंड साउंड, मतलब बैकग्राउंड नॉइज। जब भी जहाँ भी आप वीडियो शूट कर रहे हो, रिकॉर्डिंग कर रहे हो, वहाँ पर वीडियो के अंदर कोई भी बैकग्राउंड नॉइज़ नहीं होनी चाहिए। अगर थोड़ा सा भी बैकग्राउंड नॉइज़ आ गया तो आपका डेमो रिजेक्ट हो जाएगा। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये बैकग्राउंड नॉइज़ नहीं आनी चाहिए, ठीक है। तो ये आप ध्यान दें, बैकग्राउंड नॉइज़ जो आपका आएगा तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ऐसे जगह आप शूट करिए जहाँ पर थोड़ा रूम क्या हो, एक क्लोज रूम में शूट करिए और बैकग्राउंड नॉइज नहीं आनी चाहिए, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये आपको थर्ड ट्रिक ये है, सबसे इंपॉर्टेंट है। फोर्थ ट्रिक क्या, फोर्थ ट्रिक आपका क्या है, आपका साउंड क्वालिटी। साउंड क्वालिटी का मतलब क्या हो गया कि आप अगर कहीं तीन मिनट बीच में आपको कहीं रुकना नहीं है, कहीं आपको बीच में स्टॉप नहीं होना है, और आप चाहें तो अपने साउंड को और, और अच्छा करने के लिए आपके पास एयरफोन होगा, एयरफोन के से आप रिकॉर्ड करिए, या आपके पास माइक हो तो माइक से भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर कुछ भी नहीं है तो फ़ोन को ही रखिए और थोड़ा फ़ोन के करीब जाकर बोलिए, जो भी रिकॉर्ड करना है फ़ोन के करीब जाकर पास में, या तो आपको एयरफोन होगा, एयरफोन लगा के वहाँ पर से रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो ये रही आपकी लास्ट ट्रिक, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़। अब देखिए कि चलिए अपने मोबाइल स्क्रीन पर चलते हैं और कैसे इसको हम सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको आ, उसमें हम तीन मिनट का डेमो कैसे देंगे, ठीक है।
तो आगे अपने मोबाइल स्क्रीन पर यहाँ पर प्लस का आइकन दिख रहा है, अभी गैलरी में जाना है। गैलरी में करना है आपको। गैलरी में जाने के बाद आपको जो भी अभी आपने कैम स्कैन से फोटो क्रॉप्ट किया था उसको सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको यहाँ आपको डन का ऑप्शन दिख रहा है, डन करिए। डन करने के बाद इसको आप यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर ध्यान से देखिए, यहाँ पर आपको रोटेट करके इसको सही करना है। तो यहाँ से थोड़ा सही कर लीजिए। सही करने का मतलब क्या है, देखिए यहाँ पर साइड में आपको यहाँ पर थोड़ा पेज सही निकला है, तो यहाँ से इसको यहाँ से भी आप क्रॉप्ट कर सकते हैं और फोटो को क्लीन कर सकते हैं। ठीक है, क्लीन करने के बाद आपको यहाँ पर सही मार्क से क्लिक कर लेना है। देखिए यहाँ फिर भी यहाँ पर आ रहा है, अभी भी यहाँ पे आ रहा है, तो इसको आप यहाँ से क्रॉप्ट कर सकते हैं यहाँ से भी। ठीक है, अब हम चलेंगे सेकेंड स्लाइड पे। सेकेंड स्लाइड यहाँ भी रोटेट करके आपको उसको लैंडस्केप में कर लीजिए। ठीक है, करने के बाद यहाँ पर देखिए इसकी क्वालिटी सही है तो इसको कोई प्रॉब्लम नहीं। आप देखिए यहाँ पर थर्ड इमेज भी आपका क्लीन है तो यहाँ पर सेलेक्ट हो गया। ठीक है, सेलेक्ट होने के बाद तीनों को हमने सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे आपको क्या ध्यान देना है, ये देखिए नीचे आपको एक रेड कलर का आपको बटन दिख रहा होगा, उसको हम क्लिक करेंगे। ठीक है, क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पर देखिए स्टार्ट रिकॉर्डिंग कहा जा रहा है, तो इसको आप क्लिक करिए, स्टॉप रिकॉर्डिंग क्लिक कर दिया। यहाँ पर काउंटडाउन चल रहा है वन टू थ्री, तो यहाँ से ये हो गया। अब यहाँ पर कॉर्नर देख सकते हैं आपका टाइम शुरू हो गया। ठीक है, आपको यहाँ से आप पढ़ाना है डिटर्मिनेंट्स, ये सपोज यहाँ पर मैंने टॉपिक चूज किया है डिटर्मिनेंट्स ऑफ मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर थ्री, तो कैसे आपको इसको समझाना कैसे है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये, यहाँ पर इसको आप ड्रा यूज कर सकते हैं, चाहे तो आप ये रेड कलर का कुछ इस तरह का समझा सकते हैं इसे वो स्लाइड करके, या आप लिखना चाहते हैं तो इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ इस तरह से भी इसको आप समझा सकते हैं, इसको जो भी चीज़ें आपने टॉपिक चूज़ किया है यहाँ पे आप समझा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ से करने के बाद आप इसको, ठीक है, तो यहाँ से आप तीन मिनट आपको यहाँ पर ऐसे ही आपको जो भी आप टॉपिक चूज़ कर रहे हैं आप इसको आपको यहाँ पर क्या करना है, इसको एक्सप्लेन कर लेना है। एक्सप्लेन करने के बाद अब ये जब भी आपका तीन मिनट हो जाता है तो ये आपका आप यहाँ पे आके सेव कर लेना। सेव करने के बाद आपका ये डेमो हो गया। ठीक है, तो ये रहे आपके फोर ट्रिक्स, और अगर आप ये फोर ट्रिक्स आप फॉलो करते हो तो हंड्रेड परसेंट गारंटी आपका डेमो सेलेक्ट होना ही होना है। यहाँ से आप काउंट टाइम ओवर होने के बाद आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। ठीक है, सेलेक्ट करने के बाद सबमिट कर देना। ठीक है, सबमिट करने के बाद आपको वर्किंग टू और वन टू थ्री डेज में, वर्किंग डेज में आपको ईमेल आ जाएगा कि आपका डेमो सेलेक्ट कर लिया गया, आपको अप्रूवल मिल गया है। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे उसके बाद क्या करना है आपको। ठीक है, अगर आप इसके प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जरूर देखिए, स्टेप बाय स्टेप आपको एक्सप्लेन किया गया है, बताया गया है कैसे क्या करना है। एड Unacademy पर अगर आप पढ़ाना चाहते हैं, एजुकेटर बनना चाहते हैं तो क्या करना है, ठीक है। तो ये रहा आज का ये कि फर्स्ट अटेम्प्ट में ही डेमो कैसे क्लियर करें, ठीक है। I hope आपको ये चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी। अगर अभी आपको कहीं डाउट है तो कमेंट में जाके आप बता सकते हैं हमें, आपके कमेंट का हमें इंतज़ार रहेगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट इसका पार्ट जल्द हम करेंगे। तब तक अगर चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ठीक है। मिलते हैं हम नेक्स्ट पार्ट इसका, हम आ, इसका नेक्स्ट पार्ट जल्द ही आपको लाएंगे और Unacademy से जुड़ी जितनी बातें रहेंगी हम आपको एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। तब तक thank you, bye bye.